हेलो फ्रेंड्स, मैं Hardeep Singh from GATI group of classes आप सभी का स्वागत करता हूं। गाइज, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है आपकी क्लास प्लस टू के पेंटिंग के सिलेबस का bengal school of art. ठीक है, ये आपका सेकंड लास्ट जो है वो टॉपिक है, जिसमें हम आज हम कुछ जो है खास बातें करेंगे, जैसे कि इंट्रोडक्शन, ओरिजिन एंड डेवलपमेंट करेंगे, सब्जेक्ट मैटर, Characteristics, ड्रॉबैक्स, साथ ही में हम कंट्रीब्यूशन देखेंगे अलग अलग आर्टिस्ट का नेशनल फ्रीडम स्ट्रगल में क्या रहा है, भारत माता के बारे में पढ़ेंगे और कुछ और आर्टिस्ट का भी कंट्रीब्यूशन जो है वो हम इसमें पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए इंट्रोडक्शन से। तो इंट्रोडक्शन में सबसे पहले यहाँ पे ये बिल्कुल याद रखना है कि बंगाल स्कूल इसका नाम है, जो कि नाइनटीन फिफ्टीज में शुरू हुआ। स्पेशली अगर हम कोलकाता की बात करें, क्योंकि वहां पे रविंद्रनाथ टैगोर जी थे, तो ऑब्वियस सी बात है उन्होंने वहां पे शांति निकेतन शुरू कर दिए। वहां पे एक मूवमेंट की तरह ये शुरू हुआ। आर्टिस्ट ने बहुत सारे जितने भी उनमें पार्टिसिपेट किया, उन्होंने नए नए मेथड यूज किए, वॉश टेक्निक को यूज किया। एक चीज याद रखना, वॉश टेक्निक क्या है? वॉश टेक्निक एक वाटर कलर की टेक्निक है। जैसे कि पहले वाटर कलर के साथ एक पेपर पे कलर लगाया, उसके बाद जितना पेपर ने सोख लिया बाकी ठीक है, बाकी का दोबारा ब्रश से उठा लिया। मतलब कुछ आर्टिस्ट जो है वो नल के नीचे भी कर देते हैं पेंटिंग्स को कलर्स लगा के, इसी तरीके से जो है वो सात आठ बार प्रोसेस को करते हैं, फिर जो है वो कलर सोख लेती है शीट, ठीक है ना। तो इस तरीका का भी काम किया जा सकता है। तो यहाँ पे जो है national sentiment, Swadeshi movement, non cooperation, self governance, ये बहुत सारी चीजें जो हैं उन्होंने यहाँ की बंगाल स्कूल की आर्ट जो है उसको इन्फ्लुएंस किया। साथ ही में यहाँ पे दो जो है हमारे ये अभिनंदनाथ टैगोर एंड साथ में ई बी हेवल है, अर्नेस्ट बाइनफील्ड हेवल, जो इन दोनों को माना जाता है कि bengal school of art अगर फ्लरिश हुआ है, स्टार्टिंग हुआ है, तो इन दोनों को पायोनीर्स, पितामह माना जाता है, ठीक है ना। साथ ही में अगर हम करेंगे अभी origin and development of Bengal school of painting, अगर हम ओरिजिन की तरफ देखें तो सबसे पहले देखेंगे कि नाइनटीन सेंचुरी में जो मिनिएचर पेंटिंग है वो तकरीबन खत्म हो चुकी थी, डिक्लाइन हो चुकी थी, क्योंकि अंग्रेज आ चुके थे। तो एक नया वे ऑफ पेंटिंग जो है, बाजार painting, company style of painting जो थी वो चल रही थी, और फोक फॉर्म्स प्रेविलेंट तो थी लेकिन इतनी ज्यादा काम नहीं कर रही थी। तो अभी जो है वो एक न्यूली डेवलप्ड वेस्टर्न स्टाइल जो है उसकी पेंटिंग्स को शुरू किया किसने? राजा रवि वर्मा ने, ठीक है ना। इसको बिल्कुल हम याद रखेंगे कि इस तरीके की पेंटिंग की उन्होंने, जिसको सेरेग्राफी बोला जाता था, ठीक है ना, उन्होंने इस तरीके की पेंटिंग जो है वो शुरू की। अवनींद्रनाथ ठाकुर जो कि रविंद्रनाथ ठाकुर के नेफ्यू भी हैं, तो उन्होंने इंडियन स्टाइल को अलाइव करने के लिए जो बंगाल स्कूल है उसकी शुरुआत की। अभी एक रेनेसां, इसका मतलब देखो सिंपल सी मीनिंग है, इसका एक मीनिंग है that is change, आपको ये याद रखना है, ठीक है ना। कुछ लोग इसको रेवोल्यूशन भी बोलते हैं। तो इस तरीके की जो है वो मीनिंग भी यहाँ पे निकाले जा सकते हैं। इसका आधा नेम भी मान लेते हैं, जैसे कि रिवाइवलिस्ट स्कूल, मतलब कि अपने ट्रेडिशन को रिवाइव करना, उसको दोबारा आप पबजी में रिवाइव करते हो ना अपने फ्रेंड्स को, उसी तरीके से यहाँ पे भी रिवाइव करना है, लेकिन इंडियन ट्रेडिशन को, इंडियन पेंटिंग्स को, है ना।
तो अभी साथ में अबनींद्रनाथ टैगोर, हमने पहले भी बात की है, वो पायोनीर हैं इसके, और भी बहुत सारे उनके जो चेले थे उन्होंने भी साथ में काम किया, नेशनल स्टाइल ऑफ आर्ट में काम किया, क्योंकि नाइनटीन सेंचुरी में तकरीबन तकरीबन जो मुगल और राजपूत स्कूल की पेंटिंग्स जो है वो खत्म हो चुकी हैं, लेकिन ब्रिटिशर्स फिर भी वेस्टर्न आर्ट यहाँ पे एस्टेब्लिश नहीं कर पाए। और नाइनटीन सेंचुरी में राजा रवि वर्मा के साथ जो आर्ट है वो तकरीबन खत्म हो चुकी थी, तो राजा रवि वर्मा जो है वो उन्होंने वो काम पे लेके आए, ठीक है ना। तो अभी देखते हैं कि इसका मेन जो क्रेडिट है इंडियन स्टाइल ऑफ पेंटिंग, जो नया एक स्टाइल शुरू हुआ है वो किसको जाता है, राजा रवि वर्मा, साथ ही में ई बी हैवल, इन दोनों को जो है वो पूरे का पूरा जो क्रेडिट है वो जाता है। साथ ही में यहाँ पे क्या है, 1908 में एक एग्जीबिशन होती है जिसमें अबनींद्रनाथ ठाकुर, नंदलाल बोस, के वेंकटप्पा, गगेंद्रनाथ ठाकुर, शैलेंद्रनाथ डे, इन सभी की जो पेंटिंग्स हैं उनको एग्जीबिट किया जाता है। और Percy Brown, John Woodroffe, Nancy Mehta, OC Ganguly, ये सारे के सारे कुछ ऐसे आर्टिस्ट हैं जिन्होंने आर्ट को अप्रिशिएट किया, ठीक है ना। उनकी जो आर्ट थी bengal school of art की, उनको अप्रिशिएट किया और उनको कहा कि भाई नहीं, आप और अच्छे से जो है वो काम अपना जो है वो करो, ठीक है ना। साथ ही में यहाँ पे देखेंगे लेडी हरिंगम जो कि इंडिया में आई, तो उन्होंने यहाँ पे अजंता की पेंटिंग्स की कॉपी करवाई, किससे, नंदलाल बोस से, असित कुमार हलदार, के वेंकटप्पा और भी अलोरा बाग, यहाँ केव्स की जो पेंटिंग्स है वो भी बनाई गई और उनको इंडियन सोसाइटी लंदन में भी पब्लिश किया गया, ठीक है ना। ईश्वर प्रसाद और पटना जो स्कूल के हैं उन्होंने कैलकाटा में रहते थे और रिलीजियस थीम्स पे काम करना उन्होंने शुरू किया। आनंद कुमार स्वामी, ये इन्होंने बहुत सारी एग्जीबिशन जो है वो इंडियन पेंटिंग्स की फॉरेन कंट्रीज में भी लगवाई, जिसके कारण क्या हुआ, फॉरेन कंट्रीज में भी रेनेसां ऑफ इंडियन आर्ट जो है वो स्प्रेड होना शुरू हो गया, ठीक है ना। बंगाल स्कूल की बहुत ज्यादा बढ़ोतरी जो है वो वहां पे होनी शुरू हुई। अभी पढ़ते हैं सब्जेक्ट मैटर्स के बारे में, subject matters of Bengal school. देखो यहाँ पे हिस्टोरिकल पेंटिंग्स की गई, जैसे कि Tishya Rakshita, Buddha and Sujata, Akbar and Kunal, इन सभी के ऊपर जो है वो जैसे कि अबनींद्रनाथ ठाकुर ने काम किया, अकबर और कुणाल पे असित कुमार होलदार ने काम किया। रिलीजियस पेंटिंग जैसे कि Mahakali, Shiv Parvati, Krishna gopis, literary themes, ये आपको बिल्कुल ध्यान रखना है कि जैसी पोइम्स होती है ना, पोइम्स के ऊपर पढ़ पढ़ के उसके ऊपर जो इलस्ट्रेशंस है वो बनाई गई, जैसे कि मेघदूत हो गया, राम गोपाल विस्वर क्या हो गया, है ना। इनके बाद में हम बाद में पढ़ेंगे भी अपनी नेक्स्ट वीडियो में। अच्छा, सोशल लाइफ के बारे में पढ़ते हैं, जैसे कि बहुत सारे बेगर्स है ना, लास्ट जर्नी एक तरह की जो पेंटिंग है वो भी बनाई गई है। तो इस तरीके की पेंटिंग्स को हम मानते हैं कि वो सोशल लाइफ जो है, सोसाइटी जो है उसके ऊपर डिपिक्ट की गई है।
बर्ड्स एंड एनिमल्स देखते हैं। बर्ड एंड एनिमल्स ऑब्वियसली बात है इंडियन का शुरू से ही जो है वो एक अच्छा सब्जेक्ट मैटर रहा है जिसके ऊपर काम करना वो उनको बहुत ही अच्छा लगता है, ठीक है ना। तो last journey the end of a camel जो है डिपिक्ट किया गया है, उसमें बहुत ही अच्छा जो है वो पेंटिंग को दिखाया गया है, वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। आपको ये याद रखना है इंडियन नेशनल फ्लैग के बारे में और साथ ही में इसकी पेंटिंग्स के बारे में, वो हम लेक्चर टू में पढ़ेंगे, अभी हम लेक्चर वन कर रहे हैं, ठीक है ना। लैंडस्केप पेंटिंग जो है वो भी काफी अच्छे से की गई है। Characteristics पढ़ते हैं बंगाल स्कूल के, जैसे कि अजंता का काफी ज्यादा इन्फ्लुएंस हमने देखा है, वहां की डेलिकेसी, रिदम जो ग्रेस है अजंता की पेंटिंग्स में दिखाई देती है वो यहाँ पे भी दिखाई देती है। इंडियन ट्रेडिशन जो है उसको फुल यहाँ पे दिखाया गया है क्योंकि उनका मेन एम ही जो था वो इंडियन ट्रेडिशन को फ्लरिश करना था। सिंपल एंड क्लियर पेंटिंग्स है, कोई ऐसा नहीं है कि भाई मॉडर्न आर्ट की तरह उसको समझना बहुत मुश्किल है, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। सॉफ्ट एंड रिदमिक फिगर्स जो हैं, डेलिकेट एंड ग्रेसफुल फिगर्स बनाई गई हैं, कोई हार्डनेस हमें वहां पे नहीं दिखाई देती। साथ ही में यहाँ पे हमने देखा है कि अट्रैक्टिव कलर स्कीम जो है वो यूज की गई है, ब्राइट एंड गॉडी कलर्स हैं उनको यूज किया गया है, ठीक है। टेक्निक जो है ऑब्वियसली बात है वॉश टेक्निक, पहले भी हमने बात की है। इम्पैक्ट ऑफ मुगल और राजस्थानी स्कूल अभी भी हमें कुछ पेंटिंग्स पे दिखाई देता है, ठीक है ना। ये साथ में साथ आपको जो है वो चीजों को याद रखना है। अभी लाइट एंड शेड वो भी बहुत ही जरूरी होती है क्योंकि किसी भी आर्ट में उसको अगर सजीव करना है, उसमें जान डालनी है तो लाइट एंड शेड होनी बहुत ही जरूरी है। ड्रॉबैक्स देखते हैं इसके बंगाल स्कूल के, जैसे कि शुरुआत में अगर हम देखें तो पेंटिंग्स बहुत ही अट्रैक्टिव बनाई गई, जो इतने भी पायोनीर्स थे जैसे कि अबनींद्रनाथ टैगोर हो गया, गगनेंद्रनाथ हो गए, असित कुमार होलदार, नंदलाल बोस, इन सभी ने बहुत अच्छा काम किया, लेकिन जो बाद के आर्टिस्ट थे उन्होंने इतना ज्यादा अच्छा काम नहीं किया। हमने वहां पे अजंता की, मुगल की, राजस्थानी स्कूल की इंफीरियर कॉपी भी देखी है, मतलब कि इतनी बढ़िया जो कॉपीज हैं वो नहीं बना पाए वो, ठीक है ना। जैसे कि फिगर्स, कोई लॉन्ग आर्म है, थिन फिगर्स दिखाई दे रही हैं, अनअट्रैक्टिव पेंटिंग्स दिखाई दे रही हैं, ठीक है ना। तो ये चीज आपको जो है वो बिल्कुल याद रखनी है। तो ईबी हैवल जो हमने पहले भी बात की है, जो कि ट्रेडिशनल इंडियन आर्ट और इंडियन आर्टिस्ट अबनींद्रनाथ टैगोर जो कि पायोनीर हैं, तो बहुत सारा उन्होंने काम किया। अभी कंट्रीब्यूशन देखते हैं अलग-अलग आर्टिस्ट की फ्रीडम स्ट्रगल में क्या है। देखो सीधी सी बात है, आर्ट एंड आर्टिस्टिक क्रिएशन जो है वो एक सोसाइटी का ही रिफ्लेक्शन है, तो ऑब्वियस सी बात है वहां के एनवायरनमेंट का हम पे भी प्रभाव पड़ेगा ही पड़ेगा। तो ये इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल का जो एक टाइम पीरियड है that is full of patriotism, कूट कूट के भरी हुई है, है ना उस टाइम पे पैट्रियोटिज्म, क्योंकि अंग्रेजों का टाइम चल रहा है। इंडियन फ्रीडम मूवमेंट का जो है वो पब्लिक लाइफ के ऊपर भी काफी इंपैक्ट है। तो नाइनटीन सेंचुरी और ट्वेंटी सेंचुरी के जो शुरुआत का फेज है वो आर्टिस्ट के लिए बहुत ही एक्साइटिंग था, ठीक है ना, वो बहुत ही अच्छा था जिसके टाइम पे इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल का बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस हमें दिखाई देता है। तो उन्होंने भी स्वदेशी मूवमेंट को, नेशनल मूवमेंट को अपना एक सब्जेक्ट मैटर मान के चला, उस पर काम किया उन्होंने, ठीक है ना। नेशनल लीडर्स थे महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, इन सभी ने भी इंडियन आर्टिस्ट की हेल्प ली कि पैट्रियोटिज्म को लोगों के ऊपर बढ़ाया जा सके, ठीक है ना। तो ये इन लीडर्स जो थे वो समझ चुके थे कि भाई आर्ट का बहुत ही ग्रेट इंपॉर्टेंस है। तो इंडियन आर्ट ऑलरेडी सफर कर रही थी, ठीक है ना, क्योंकि कभी मुगल्स आ गए, उन्होंने क्लासिकल आर्ट जो है वो खत्म कर दी, ब्रिटिशर्स आ गए फिर उन्होंने खत्म कर दी। तो उन्होंने इवन के तो उन्होंने हमारा एजुकेशन सिस्टम ही चेंज कर दिया, जिसकी वजह से हम इंडियंस जाने जाते थे। तो आर्ट ऑफ रिलीजियस जो इंपॉर्टेंस है वो लोगों के लिए बहुत ही मायने रखती थी, लेकिन उनको इंफीरियर फील नहीं करवाना चाहिए, इसीलिए आर्ट को फ्लरिश किया गया, ठीक है ना। इवन के जो लिटरेट हमारा इंडियन यूथ है, आज भी देख लो हम लोग, ब्रिटिश जो है, वेस्टर्न कल्चर जो है उसके साथ हम काफी ज्यादा प्रभावित हैं, उनके हिसाब से हम काम करते हैं, गाने सुनते हैं, ऐसी चीजें करते हैं, ठीक है ना। तो ऑब्वियस सी बात है, तो उस वक्त भी अपना इंडियन जो कल्चर है उसको अलाइव करना बहुत जरूरी था। तो बंगाल स्कूल में इसमें बहुत ज्यादा हेल्प आउट किया उन्होंने स्वदेशी मूवमेंट, इंडियन मतलब इंडिजीनियस आर्ट, मतलब पुरातन आर्ट को भी वो रखा, लेकिन उसको मॉडर्न स्टाइल में लेके आए ताकि आजकल के लोग जो है वो उसको आसानी से समझ सके। अवनींद्रनाथ ठाकुर ने इसमें सबसे ज्यादा काम जो है वो उन्होंने किया। उन्होंने इवन के Indian Society of Oriental Art जो है उसको भी फ्लरिश किया। अभी यहाँ पे भारत माता देखते हैं, देखो अवनींद्रनाथ टैगोर की बनाई हुई भारत माता है, ठीक है ना, ये आपको याद रखनी है। तो फूड, क्लोथिंग, शेल्टर, ये हमारा मेन जो है ये हमारे बेसिक्स हैं, ठीक है ना। तो जैसे कि पार्टीशन ऑफ बंगाल हुआ इन 1905, ठीक है ना, ये आपको याद रखना है कि उस टाइम पे जो है वो उसको वो करने के लिए, अगेंस्ट उसके बोलने के लिए उन्होंने ये पेंटिंग जो है वो उसको बनाया। उन्होंने एक यंग वुमेन जो है वो चार आर्म्स के साथ बनाई है। ऑब्वियस सी बात है ये हिंदू डाइटीज ही है एक तरह की, ठीक है ना। या फिर हम मानते हैं कि भाई ये हिंदू डाइटी नहीं है क्योंकि ये भारत माता है, दिस इज फॉर ऑल, ये यहाँ पे हम किसी भी धर्म को लेके नहीं आएंगे। लेकिन यहाँ ये जो चार बाजू वाला, चार आर्म वाला जो कंसेप्ट है, ये कंसेप्ट अगर हम माने तो ये सिर्फ और सिर्फ जो है वो हमारे हिंदू डाइटीज जो है उनमें ही दिखा गया है, ठीक है ना, ये आपको याद रखना है। तो ये मिनिएचर फॉर्मेट में बनाई गई, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है एक बंगाली पीजेंट वुमेन को दिखाया गया है जिसने सैफरन कलर के कपड़े पहने हुए हैं, ठीक है, और जो कि भक्ति का प्रतीक है। उसके चार आर्म्स हैं, एक में व्हाइट क्लॉथ पकड़ा हुआ है उसने, मतलब कि हमारा इंडिया का जो टेक्सटाइल है, प्रोडक्शन है, वो काफी ज्यादा हाईएस्ट है, ठीक है ना। एक बुक पकड़ा हुआ है, मींस के हम लोग जो है वो बहुत ही ज्यादा पढ़े लिखे भी हैं, इवन के हमारा एजुकेशन भी है अच्छा है। तो अवनींद्रनाथ ठाकुर ने यहाँ पे बंकिम चंद्र चटर्जी जो उनकी नेशनल पोइम है वंदे मातरम, उसके ऊपर डिपिक्ट करके ये पेंटिंग जो है उसको बनाया उन्होंने।
एक हाथ में उन्होंने अपने रोजरी पकड़ी हुई है, मींस लिबरेशन का जो है आज़ादी का एक प्रतीक है उसको दिखाया गया है। साथ ही में उन्होंने एक हाथ में अपने जो है वो गेहूं पकड़ा हुआ है, ठीक है ना। तो ये चीज जो है that means यहाँ पे जो माला है वो एक थ्रेड ऑफ कॉन्टिन्यूटी, हमारा पास्ट के साथ जो पास्ट और प्रेजेंट दोनों में आपस में कनेक्शन है। यहाँ पे गेहूं पकड़ा हुआ है मतलब कि हम एग्रीकल्चर प्रोडक्टिव एरिया है, ठीक है ना, इस चीज को दिखाया है उन्होंने। साथ ही में यहाँ पे कॉस्मिक लॉ मतलब भगवान के साथ कहीं ना कहीं जोड़ा गया है। हम बोलते हैं जैसे कि सिस्टर निवेदिता जो थी वो इतना ज्यादा एडमायर किया उन्होंने इस पेंटिंग को कि वो चाहती थी कश्मीर टू कन्याकुमारी इसको स्प्रेड किया जाए, लोगों को दिखाया जाए, लोगों में जो नेशनलिस्ट की भावना है वो निकाली जाए, ठीक है ना। तो इस तरीके से भारत माता को डिपिक्ट किया गया ताकि वो जे एक, एक तरह के भारत माता अपनी आजादी चाहती है अपने बेटों से, अपने लोगों से, है ना, वो चाहती है, ठीक है। अभी साथ ही में यहाँ पे भारत माता मदर इंडिया जो कि बाय अमृता शेरगिल जो है वो बनाई गई। उन्होंने एक पीजेंट वुमेन को दिखाया, एक रियलिस्ट इमेज जो है उसको यूज किया है। उन्होंने एक पुअर चिल्ड्रन जिसके एक जो है वो दिखाया गया है, ठीक है। साथ ही में यहाँ पे एक लड़की बैठी हुई है, उसकी बेटी जो है वो बैठी हुई है, है ना। हर एक इंडिया की मतलब के जो किसान किसानी का हाल है, जो रूरल इंडिया है, वहां को डिपिक्ट किया गया है यहाँ पे, ठीक है ना। एवरेज पीजेंट इंडियन मदर जो है वो इसी तरीके की दिखाई जाती है। और कुछ और आर्टिस्ट के बारे में पढ़ते हैं, जैसे कि पूरन घोष, उन्होंने भी एक भारत माता बनाई जिसको हम भारत जननी का भी नाम देते हैं। ये एक देवेंद्रनाथ लाल रॉय जो है उनकी सॉन्ग के ऊपर डिपिक्ट करके इसने बनाया, मतलब कि एक ब्लू सी से उभरती हुई, हिमालय से निकलती हुई, ठीक है ना, जो है वो बनाई गई है, ठीक है। घोष जी ने है जो है इस तरीके से सिंबलाइज किया है, ठीक है। और साथ ही में अगर हम नंदलाल बोस का काम देखें तो उनके बारे में तो कहना ही बड़ा मतलब बड़ी बात है, क्योंकि उन्होंने इंडियन नेशनल मूवमेंट में और इंडियन नेशनल कांग्रेस के लिए बहुत सारे काम किए। वहाँ के पोर्ट्रेट्स लोगों के, है ना, जो नेशनल लीडर्स हैं उनके पोर्ट्रेट्स बनाए। इवन के उन्होंने वो वहाँ के पंडाल जहाँ पे उनकी मीटिंग्स होती थी कांग्रेस की, लखनऊ, फैजपुर, हरिपुरा और भी बहुत जगह पे उसको भी डेकोरेट किया। अब अभी देखो 1930 में जब महात्मा गांधी को अरेस्ट किया गया ब्रिटिश जो है सॉल्ट टैक्स की वजह से, तो बॉस ने क्या किया, एक प्रिंट जो है that is a lino cut print, ठीक है ना, एक प्रिंट जो है उन्होंने बना दिया, ठीक है ना, जैसे कि जो कि एक सिंबल बन चुका था, बाद में एक आइकॉनिक इमेज बन चुकी थी नॉन वायलेंस मूवमेंट के लिए भी। तो अभी इतने ज्यादा फाइनेंसेस की शॉर्टेज होने की वजह से, क्योंकि इकोनॉमिक कंडीशन इतनी अच्छी नहीं थी, तो लेकिन फिर भी नंदलाल ने क्या किया, वहां पे जो लोकल मटेरियल जैसे कि बैम्बू हो गया, थैच हो गया, टिम्बर हो गया, लकड़ी वकड़ी जो भी थी, जो भी उसको मिला उसके साथ उसने जो है वो डेकोरेशन की, ठीक है ना। बस साथ में उसके बहुत सारे आर्टिस्ट थे, विनोदा बिहारी मुखर्जी, प्रभात मोहन, विनायक मासू जी, असीत कुमार होलदार, वो भी इसमें उनको असिस्ट कर रहे थे। ये है नंदलाल बोस, ठीक है, जो कि एक रिसोर्सफुल उन्होंने जो हमें डाउन टू अर्थ जितना भी मटेरियल था वो एक यूज करके उन्होंने क्या किया, एक मॉडल सेटअप कर दिया है ना। जो अभी यूथ आर्टिस्ट आ रहा है तो उनको भी चाहिए कि भाई मटेरियल मैटर नहीं करता। बहुत सारे आर्टिस्ट बोलते हैं कि भाई अगर अच्छा मटेरियल होगा तो अच्छा काम होगा, नहीं, मटेरियल मैटर नहीं करता, आपकी आर्ट मैटर करती है। आप क्या काम करते हो, आपके विजन क्या है, वो उस पर डिपेंड करता है। जैसे कि हरिपुरा में नंदलाल जी ने बहुत सारे एरिया को एनवायरमेंटल आर्ट में पब्लिश कर दिया, वहां पे गेट्स, पिलर्स, एग्जीबिशन, हर जगह पे meeting area, residential area, bamboo वगैरह, खादी से, है ना, उन्होंने जो है वो वहां पे एटमॉस्फेयर बनाया, एक रूरल एटमॉस्फेयर बना दिया, ठीक है ना। पोस्टर्स जो थे जैसे कि hunters, musicians, animal rearing, child nursing, cooking, बहुत सारी जो चीजें हैं वो हरिपुरा में पंडाल्स में लगाई गई ताकि नेशनलिज्म लोगों में आ सके, हमारी आइडेंटिटी एक जो है वो बन सके। और भी बहुत सारे आर्टिस्ट हैं जैसे कि गगनेंद्रनाथ टैगोर, जिन्होंने पंजाब में जब जलियांवाला बाग का मैसेकर हुआ तो उस वक्त उन्होंने काफी ज्यादा काम किया, ठीक है ना, ब्रिटिशर्स के खिलाफ होके। तो उन्होंने पॉलिटिक्स को बहुत ही ऑब्जर्व किया, ठीक है ना। वहाँ पे बहुत सारे न्यूज़पेपर में उनके काम जो हैं वो कैरिकेचर्स जो हैं वो भी पब्लिश हुए, जैसे कि असित कुमार होलदार जो है उन्होंने बहुत सारे documenting cave art of Ajanta Ellora Bagh, उस पर भी काम किया। आपको ये याद रखना है कि कैरिकेचर्स और कार्टून्स में डिफरेंस क्या है। कार्टून होते हैं जैसे कि टॉम एंड जेरी हो गया, ठीक है ना, क्योंकि ये एक्चुअल में नहीं है, ठीक है ना, वो वो आपका शिजुतू जो भी होता है वो वो सारे हो गए, ठीक है ना। लेकिन अगर हम कैरिकेचर्स की बात करें, मतलब किसी भी पॉलिटिकल फिगर्स के, अमिताभ बच्चन का हो गया, नरेंद्र मोदी का हो गया, मनमोहन सिंह, राहुल गांधी, सोनिया गांधी, इनके जब कार्टून्स बनते हैं तो उसको हम कैरिकेचर्स बोलते हैं, जो कि रियल लाइफ में भी हैं और उनके कार्टून्स भी बनाए जा रहे हैं। तो इसी तरीके से नंदलाल बोस जी ने काफी ज्यादा रेप्लिकाज जो है वो काफी बनाई, जो कि हमने पहले भी बात की है कि लेडी हरिंगम जो है उसको आ, वो ले जाती हैं बाहर, ठीक है ना। तो इस तरीके से काम किए गए और मदर इंडिया को एक तरह का एक सिंबल लेके चलाया गया, ठीक है ना। और 32 Paintings ऑफ बुद्धा जो है वो भी बनाई गई। इस तरीके से इंडियन का जो आइडलिज्म है उसको डिपिक्ट किया। तो गाइज आज का जो हमारा टॉपिक है वो यहीं पे खत्म होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ, क्लासमेट्स के साथ, टीचर्स के साथ शेयर करें। और हाँ, अगर आप नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन, क्वेरी कुछ भी है, आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो, आपको आंसर जरूर मिलेगा। Thank you guys, bye bye everyone.